खबर महाराष्ट के गोंदिया से महाराष्ट राज्य कोटवाल संगठन द्वारा चतुर्थ स्रेणी होने बाबत जीलादीकारी कारयले के सामने अंदोलन गोंधिया इस्थानी जीलादिकारी कारेले के सामने शाषन की अडियन नीती से विगत 50 वर्षों से काम करने वाले महसूस विभाग के महत्पुणपत के कोतवाल, किंतु विभाग की जीवी काम को अंजाम देने कोतवाल सक्षम होता है जिसमें चुनाओ हो, वसूली हो, कोरुना हो, सासन के अनेक काम करता है किन्तु उन्हें अभी तक चतुर्द स्रेणी का दरजा नहीं मिलने से भारी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा इस वास्ते अनेक अंदोलन भी किये गए दो मुख्यमंत्री, एकनाचिंदे मंत्री, मुख्यमंत्री, महसूल मंत्री आदी से मांग कर पूर्ण अगर मांग नहीं हुई तो यहां कोतवालों का भी मुद्दत अंदोलन चलता रहेगा ऐसा प्रेशवारता में कहा गया देखे खबर सुप्रीम पावर न्यूस पर माराश गूंदिया से सतीस पारदी की रिपोर्ट प्रगार का महसूल के जमा होता है तो हम अपने वरिष्ट अदिकारीं को जमा करने के लिए बहुत सारा मदद करते हैं इसलिए एक ही मेरी विलंति है सरकार को आपके चानल के माद्दम से कि भही हमारी जो फोर्ट क्लास की हमारे बुजरुकों से लेके जो आस तक चलते आ रही है इसको एक बार क्लास दे करके यह हमेशा के लिए इससे खतम करें ताकि आने वाले टाइम में हमारे बच्चे माज सम्मान से और हम समाज में अच्छा दर्दा प्राप्त कर सकी इसलिए हमारे को चानुसरी एक ही हमारी मागनी जो पूर्ट करें सब्सक्राइब करते हैं तैसल से नोटिस लाना है तैसल बाड़ा नोटिस बाटना है नसर की टापती की ड्यूटी शुट्टी ग्रही फिर भी करते हैं हमारे बंदु लोग रेतिघाट पे ड्यूटी करते हैं इलेक्शन के काम करते हैं इलेक्ष्न के तायर करने रही नहीं ऑधिकार है कि आपको सब लोगों को पता होंगा कि कोत्वालों को कितना काम करना पड़ता है जिम्मेदार व्यक्ति है कोत्वाल सबसे छोटा पद है और उसको ज़रूरी है फोर्तकलास और यह स्यासर ने बिलकुल आमको देना ही चाहिए क्योंकि हमारी भी अभी मानसिक्ता कराब हो रही पर एक बार में आमको फोर्तकलास दे दे और हमारा टेंशन ही दूर कर दे ना क्योंकि हम राइब उस्त लायक करते हैं